दोस्तो माई जुन जुलाई अडमिशन का सत्र एगनु दुबाराज शुरू कर दिया गया है जो कि लाइस डेट अभी है 30 जुन 2023 यह डेट बढ़ता रहता है इसमें कोई गलत बात नहीं है यदि आप किसी कोर्स मडमिशन कराना चाहते हैं तो यहाँ पर प्रोग्राम इंफ सिप्सन में मौझूद है अब वेबसाइट हिंदी पेज पर आने के बाद में आपके समने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको यहाँ पर नीचे स्क्रोल डाउन करना है भी सह सूची मिल जाता है इसमें भी आप देख सकते है यहाँ पर एपोर्ट लिंक है इस पर क्लिक करना है या स्क्रोल डाउन करके नीचे आना है यहाँ पर इगनू अडिमिसन अप्लाई मिल जाता है लिंक इस पर आपको क्लिक कर देना है या आप गूगल में भी इगनू सर्च करके आ सकते हैं क्लिक खेर के बटन पर क्लिक करन आपको पहले वाला लिंक पर क्लिक करना है क्लिक हर फर निव रेटेशन का बटन पर क्लिक कर देना है सब सब पहले आपको यहां पर उजरनेम दर्ज करना है यहां पर उनिक उजरनेम में दर्ज करें ताकि अबलेबल हो यहाँ पर दिखे अप्लिकेंट का पूरा नाम दर्ज करना है इस बॉक्स में इमेल आड़ी इस बॉक्स में दर्ज करना है जो भी इमेल आड़ी है इस बॉक्स में दर्ज करेंगे इसी इमेल आड़ी को यहाँ पर confirm कर देंगे यहाँ पर password आपको दर्ज करना होगा इसी box में password भी confirm कर देना है password इस तरह से बना सकते हैं जैसे कि मैं यहाँ पर बना रहा हूँ जैसे कि capital B हो गया C हो गया small d हो गया यहाँ पर huch लिख देंगे या star यहाँ पर देंगे 123 यहाँ पर कोई भी number आप add कर सकते हैं इस तरह के आप password बना सकते हैं यहाँ पर mobile number दाज करना है valid mobile number दाज करें इसी mobile number को यहाँ पर confirm करना है इस box में capture दाज करना है सब कुछ साही हो तो आपको register बटन पर click कर देना है यहाँ पर आपको एक message मिल जाता है Your account is created successfully Please login and apply in program आप login करके apply कर सकते हैं अपने मन पसंद प्रोग्राम में यहाँ पर मैं डिपुलोमा प्रोग्राम में मैं मिसल लेने वाला हूँ CCR Certificate in Community Radio यहाँ समय फिर साहता हूँ login पेज पर login पेज पर आने के बाद में यहाँ पर username दरज करना है यहाँ पर password दरज करना है इस box में capture दरज करना है और login बटन पर click कर देना है login करने के बाद आपके सामने important introduction यहाँ पर open हो जाता है यहाँ पर कहा जा रहा है कि apply करते समय आपसे scan photograph और signature मांगा जाएगा जो कि 100KB से कम होना चाहिए educational qualification certificate 200KB तक होना चाहिए यहाँ पर experience certificate है वह भी आपको 220KB के साथ आपको upload करना होगा CST हैं OBC हैं तो आपको यहाँ पर 200KB तक आपको upload करना होगा कोई भी certificate हो 200KB से कम होना चाहिए payment यहाँ पर carry card, mastercard, debit card जो भी है आप यहाँ से कर सकते हैं net banking है net banking से आप कर सकते हैं यहाँ से scroll down करना है और यहाँ पर आपको tick करना है I have a read the important information इस box में tick कर देना है यहाँ से tick करने के बाद यहाँ पर submit button पर click कर देना है यहाँ पर देखिए personal information आपको type करना है यहाँ पर नाम pilot से type है यहाँ पर आपको mother's name दर्ज करना है यहाँ से guardian का relation select करना है जो भी relation है जैसे की fathers, mothers, यदि पतनी है तो husband का आपना guardian name में select कर सकती है यहाँ पर मैं फादर select करता हूँ यहाँ पर आपको father's name दर्ज करना है जो भी father's name है आप यहाँ परदर्ज करेंगे यहाँ से date of birth select करना है इस calendar के मादियम से आप select कर लेंगे यहाँ से category select करना है general है, BC है, SC है, ST है जो भी है आप select करेंगे यहाँ से यहाँ पर gender पुछा जा रहा है male, female जो भी है आप यहाँ से select करेंगे country name यहाँ से India select है यहाँ पर सारी गाउं जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं आप select करेंगे यहाँ से immunity yes, no में जबाब देंगे religion यहाँ से select करेंगे Hindu, Muslim जो भी हैं आप select करेंगे marital status यहाँ से select करेंगे social status क्या है आप यहाँ से select करेंगे यहाँ पर email id pilot से दर्ज है यदि आपके पास alternate email id है तो यहाँ पर दर्ज करेंगे mobile number दर्ज है alternate mobile number है तो आप यहाँ पर दर्ज करेंगे other details आपको select करना है disability as no में आपको जबाब देना है employment assurance select करना है employee है तो यहाँ पर आपको select करना है नहीं है तो आपको यहां पर select करना है Unemployed, निचे scroll and करना है, यहां पर scholarship आप प्राप्ट करते हैं, तो scholarship details आप अदर्ज करेंगे, यहां पर amount दज करेंगे, कहां से आप scholarship प्राप्ट करते हैं, यहां पर आप select करेंगे, यदि आप अदर्ज से select करते हैं, तो यहां पर select करेंग यदि आप edit करना चाहते हैं तो edit button पर click करके आप edit कर सकते हैं सब कुछ सही है तो next button पर आपको click कर देना है यहाँ पर देखे program type दिया हुआ है program type में आप जो भी select करना चाहते हैं select करेंगे यहाँ पर program type में select करना है तो यहाँ पर मैं certificate select करता हूँ यहाँ पर mode of study select करना है audio select है तो मैं पहले से तो already मैं select कर देता हूँ select program for element यहाँ पर program select करना है यहाँ पर मैं CCR select करता हूँ यहाँ पर original code आपको select करना है admission के लिए तहाँ पर आप select करना चाहते हैं तहाँ पर मैं पटना select करता हूँ यहाँ पर code मिल जाता है study का study यह कहीं center है study center पटना तो यहाँ पर मैं इसी को select करता हूँ यहाँ पर medium मिल जाता है किस medium से आप करना चाहते है Hindi English तो यहाँ पर आपको select करना है यदि आप already student है युगनू के तो आप यहाँ पर yes no में जबाब देंगे आगे बढ़ने के लिए submit बटन पर click कर देंगे यदि आप edit करना चाहते हैं तो edit बटन पर click करके कर सकते हैं नहीं करना चाहते हैं तो next बटन पर click करेंगे यहाँ पर qualification select करना है यहाँ पर 10 प्लस 2 आपको select कर देना है यहाँ पर main subject जो भी है आप यहाँ पर select करेंगे यहाँ पर मैं select कर देता हूँ science यहाँ पर passing gear select करना है यहाँ पर division select करना है जो भी division आप select करेंगे यहाँ पर mark select करना है यहाँ पर branch code select करना है यहाँ पर आपका board नहीं दिखाई दे रहा है तो not listed कर देना है, और यहाँ पर अपना board कर नहां हम दरज lyक्ष कर देना है, यहाँ पर मैं दरज कर दिया हूं, role number दरज कर देना है, यहाँ पर आपको कुछी भी दरज नहीं कर नहीं करना है दोनों box में और submit बटन पर click कर देना है, यहाँ पर इस तरह का details आपके समने हाई देगा यदि आप एडिट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं नहीं करना चाहते हैं तो next बटन पर क्लिक कर दें यहाँ पर दिखिए कोर्स के बारे में बताया गया है यहाँ पर three subject compulsory मिल रहा है यदि आप accept करना चाहते हैं तो submit बटन पर क्लिक कर देंगे यहाँ पर आपका details से दिखाई देगा, अडिट करने के लिए यहां पर किलिक करेंगे, सब कु सही है तो यहां पर next बटन पर किलिक कर देंगे, correspondence address आपको दर्ज करना है, address 1 में आपको दर्ज करना है, address 2 में दर्ज करना है, यहां पर city का नम दर्ज करना है, यहां पर pin को दर्ज करना है, बढ़ने के लिए नहीं बटन पर क्लिक कर देंगे, यहां पर upload करने के लिए कहा जा रहा है फोटो, आपका जो फोटो है 10-100 के वीच होना चाहिए, इस गनेचर है 10-100 के वीच होना चाहिए अप्लोड करने के लिए select file पर click करके आपको upload करना है यहाँ पर दिखें मैं टूक के lesson का certificate upload करना है 10 प्लस 2 का upload करना है category certificate upload करना चाहते हैं तो upload कर दीजिए और करना भी जलूरी है अधार काट करना चाहते हैं तो इसमें से other में किसी भी option में आप upload कर सकते हैं यहाँ पर मैं upload करता हूँ यहाँ पर upload करने के बाद start upload के button पर click कर देंगे तो यहाँ पर इस तरह का आजाएगा इसी तरह से बारी बारी से सब को upload कर देना है यहाँ पर देखें सब भी document upload करने के बाद नीचे scroll learn करना है edit करने के लिए आपर click कर सकते हैं आगे बढ़ने के लिए आपको next button पर click कर देना है दोस्तों यहाँ पर form का preview दिखाई देगा यदि आप change करना चाहते हैं तो modify this station के button पर click करके change कर सकते हैं यहाँ पर भी change करना चाहते हैं modify the station के button पर click करके change कर सकते हैं नीचे scroll learn करना है यहाँ पर देखे आपको attainment condition को accept करना है यहाँ पर देखे payment के लिए कहा जा रहा है कि 6600 लगेगा जो भी payment लएगा आपके course के अनुसार ही लगेगा यहाँ पर आपको I agree के button पर click करना है accept and proceed फर payment के button पर click कर देना है यहाँ से OK बटन पर click कर देना है यहाँ पर payment करने के लिए दो gateway मिल जाते हैं यहाँ पर किसी भी gateway से आप payment कर सकते हैं यहाँ पर मैं कहूँगा कि आप gateway 1 से भी कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं click करता हूँ यहाँ पर आप credit cards, debit card, net banking, multiple option मिल जाता है आप payment कर सकते हैं आपके बढ़ने के लिए प्रुषिट नव के बटन पर click करेंगे यहाँ पर आपके पास जो भी card है आप यहाँ पर select करेंगे यहाँ पर आपको card number दर्ज करना होगा इस पर redirect दर्ज करना होगा और continue बटन पर click कर देना है आपके पंजकिरित mobile number पर एक OTP पर आपत होगा OTP को इंटर OTP बॉक्स में दर्ज करना है और submit बटन पर click कर देना है इसके बाद में आपका payment हो जाएगा यहाँ पर redirect करेगा आपको इन्यू के website पर आपको यहाँ पर click करना है my transaction के उपर my transaction के उपर click करने के बाद आपका details आपके सामने दिखाई देगा यहाँ पर देखिए amount pad है success का message दिखाई देगा यदि आप PDF डाउनलोड करना चाहते हैं तो my application के बटन पर click करके डाउनलोड भी कर सकते हैं यह तरह से असानी से फरम भर सकते हैं यहाँ पर मैं बताया हूँ audio mode से इगनू में online admission कैसे कराएं इस वीडियो से बंदित कोई भी सवाल हो सुजाओ हो तो comment box में बताएं मिलते हैं नी वीडियो में धन्यवाद